हे गाइस वेलकम बेक माई यूटूब जालना इस बोट अपना एक और नया TWS ब्लूटूथ लूंच करने वाला है जिसका नाम होगा बोट एडॉप 601NC इसके नाम में ही NC है यानि कि 601NC तो इसमें आपको काफी गजब के लेवल की NC मिलने वाली है NC means Active Noise Cancellation जो कि आपको काफी अच्छे लेवल का इसमें मिलने वाला है इस वीडियो में इसके सारे जो फीचर्स है वो आपको बताने वाला हूँ कि क्या-क्या फीचर्स आपको इसमें मिलने वाला है गजब के फीचर्स है भाई, गजब के एक वन उप दे बेश्ट TWS ये होने वाला है, टक्कर का होने वाला है इस वीडियो में सारे जो फीचर्स वगरा है को मैं आपको बताऊंगा तो बने वीडियो में वीडियो को स्टार्ट करता है सबसे पहले बात को अगर मैं launch date की तो अभी कुछ confirm नहीं है कि launch कब होगा मैं भी हो सकता है कि यार 5 तारिक के आज़ पास ये launch हो क्योंकि जो भी अभी टीजर्स में जितने भी Bluetooth नेकमेंड या Bluetooth वोचस जो भी है वो 5 तारिक के around launch हो रही है तो में भी हो सकता है कि newer के मोके पर ये भी launch कर दे पांच के something तो देखते हैं अभी confirm नहीं है सेकेंड आप में बात करता हूँ design की तो वाइस design no doubt आपको काफी बढ़िया मिलेगी काफी अच्छी premium से design मिल जाती है साथ में आपको दो color choice यहाँ पर मिलता है एक color आपको मिलता है black second आपको मिलता है white लेकिन जो white color होगा उसमें जो ear tips होगे आपको green color के मिलेगे जो combo होगा वो काफी premium लगेगा काफी बढ़िया लगेगा अब बात आती है sound section की sound section में काफी गजब के features है इसके अंदर 10 mm के आपको drivers मिल जाएंगे 10 mm के drivers मिलेंगे boat का immersive आपको sound मिलेगा अब देखो 10 mm के drivers है तो काफी अच्छा fitting आपको मिल जाएगा साथ में base अच्छा मिलेगा साथ में guys यहाँ पर आपको जो hybrid noise cancellation मिलेगी ना उसके अंदर आप 33 decibel तक की noise को cancel out कर पाओगे यानि की काफी अच्छे level की आपको यहाँ पर hybrid noise cancellation मिल जाती है अभी तो features हो रहे वाई काफी गजब के features है बस आप बने रहो second guys यहाँ पर आपको 6 mic मिल जाते हैं एक यह tips में आपको 3 mic मिलेंगे दूसरे में आपको 3 मिलेंगे तीनो तीनो जोड के 6 mic आपको मिलेंगे साथ में आपको ENX technology मिलेगी अब देखो ENX technology और hybrid noise cancellation कैसे work करेगी इसके इंदर मैं features के साथ से आपको बता रहा हूँ मैंने कोई use नहीं किया है जो मैं आपको बता रहा हूँ जो features आया है जो teasers आया है उसके साथ से बता रहा हूँ जब launch होगा तो unboxing भी करेंगे सभी चीज़े करेंगे सबी चीज में आपको बताऊंगा कि कैसे कैसे वर्क कर रही है क्या जो बोट बता रहा है वही चीजे हमको सच में मिल रही है नहीं अब ग्वाई सबसे पहल मैं आपको बताता हूँ अगर आप कोलिंग कर रहे हैं तो ENX टेकोलोजी वहाँ पर किस प्रकार से काम करेगी मैं आपको बतायता हूँ मालो की आपके आसपस कहीं टीवी चल रही है नियर भाई आपके टीवी चल रही है यहाँ पर आप इस साउंड को सुन रहे हो इस यह डिप्स को लगा राखे हो स्पीकर आपके अपास में चल रहा है तो 100 decibel तक की noise को यह cancel out कर पाएगा आप देख पा रहे हैं चार्ट साइड में सारा कुछ आपको बता चल जागा अगर आप calling कर रहे होंगे तो इस प्रकार की आपको noise cancel out यहाँ पर मिलेगी सेकेंड अगर आप music सुन रहे है यहाँ पर music सुन रहे है तो यहाँ पर आपको hybrid noise cancellation work करेगी सेकेंड अगर आपके nearby कहीं air conditioner चल रहा है तो यहाँ पर आपको 32 decibel तक की noise को cancel out कर पाओगे सेकेंड ट्रेफिक में है तो 95 decibel तक की noise होगी उसको cancel out कर देगा यह और साथ में अगर horn आपके पास में है तो गाइस 110 decibel तक की noise को यह cancel out कर देगा चार्ट आपस देख पा रहे हो hybrid noise cancellation आपके music सुनने पर वर्क करेगी और जो ENX technology है वो आपको calling पर वर्क करेगी दोनों चीजे आपके समझ में आ चुकी होगी 6 mic मिल जाते हैं एक तीन mic जो मिलते हैं वो एक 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 मिलते हैं सेकेंड आपको तीन मिलते हैं दोनों मिला के आपको 6 mic इसमें मिल जाते हैं ENX technology and hybrid noise technology आपको काफी गजब की यहाँ पर मिल जाती है भाई मुह धर्द ने लग गया अच्छे से आपको समझ में आएक होगा अब सेकेंड बात करते हैं यहाँ पर यह जो आपको बड्स मिलने वाली है फुली टच कंट्रोल मिलने वाली है अगर सीरीज में अगर आप access करना चाहते हैं तो सीरी भी कर पाऊगे सेकेंड गाइस यहाँ पर अगर आप Google Assistant यूज करना चाहते हैं तो वो भी आप इसमें यूज कर पाऊगे साथ में यहाँ पर आपको Ambient Mode Transparency Mode भी देखने ले मिलता है भाई भर भर के फीचर से हैं भर भर के Transparency Mode आपको मिल जाता है अब देखो Transparency Mode कब काम आता है मैं आपको बदाएता हूँ मालो कि आप रूम में हो और वहाँ पर आप इसका यूज कर रहे हो बोट के इस नए TWS को यूज कर रहे हो तो क्या होता है कि अगर आप नोर्मल तरीके से यूज कर रहे हो और रोड पर चल रहे हो और वहाँ पर आपने active noise cancellation on कर रहा है तो आपको बाहर की noise नहीं आएगी आप अपने song में ही मस्त रहोगे तो वहाँ पर दिक्कत हो सकती है क्योंकि यार जब आपको बाहर का horn क्या आवाज नहीं आ रहा है दोनों चीज़े आपको मिल जाएगी तो इससे क्या होगा कि बाहर की noise भी आपसन पाऊगे song भी आपसन पाऊगे तो कोई दिक्कत नहीं रहेगी तो ये चीज़ आप इसमें यूज कर सकते हो जो कि आपको काफी बढ़िया मिल जाते है Transparence Mode and Ambient Mode आपको मिल जाता है Second guys यहाँ पर Connectivity की में अगर मैं बात करूँ तो Connectivity में थोड़ी बहुत कंजूसी है यहाँ आपको 5.0 का ही support मिलता है इतने सारे features दे रहे हैं इतनी सभी चीज़े दे रहे हैं तो 5.2 एटलिस देना चाहिए था लेकिन नहीं है कोई बात नहीं iPhone 0 को मिल जाता है बढ़िया है Google Fast Pair का support आपको मिल जाता है यानिकी फार्टली तरीके से अपने phone से Connect हो जाएगा साथ में IWP Technology मिल जाती है अब IWP Technology होती है Case के डखन को खोली है खोलने के बाद में बिल्कुल कम टाइम के अंदर आपके जो phone से यह है Connect हो जाएगा आपको birds को बाहर निकालने के जुरूत नहीं है जैसा कि iPhone में होता है iPhone के जो ports प्रो आते हैं उसके अंदर आप only for डखकन खोलना होता है वह आपके phone से Connect हो जाते है वही scene आपको यहाँ पर मिलता है अब गैस बात आती है बेटरी बेकप की कि कितना बेटरी बेकप हमको इसमें मिलता है तो गैस यहाँ पर आपको total playback मिलता है 28Hz का जो कि depend करता है आपके users पर कि आप उसको किस तरीके से use कर रहे है 28 गंटे का बेकप आपको मिलेगा तो साढ़े 4 गंटे का बेकप आपको इस single bird में मिलेगा single bird में आपको साढ़े 4 गंटे का मिलेगा अगर आपने nc on रख रखी है अगर आपने nc off रख रखी है तो आपको साढ़े 5 गंटे का बेकप मिलेगा और guys एक बार completely तरीके से अगर आपको आपने इसको चार्ज कर लिया और अपने ये tips हैं उसको बाहर निकाल लिया यानि कि birds को बाहर निकाल लिया तो जो case में जो बचा हुआ होगा ना जो playback बचा होगा वो up to 22 गंटे का होगा यानि कि 28 गंटे का total मिल रहा है अगर आपने birds को बाहर निकाल लिया तो up to 22 गंटे का backup आपको उस case में मिल जाएगा अब तू बता रहा हूँ फ्लेट नहीं बता रहा हूँ up to यानि कि 22 गंटे तक का मिल जाएगा अब guys यह जो चीज है वो fast charging को support करती है type C port आपको मिलता है 5 मिनट अगर आप इसको charge रखते हैं तो आपको यहाँ पर 60 मिनट यानि की एक घंटे का playback मिल जाएगा अब guys जो features मैंने आपको बता दिये हैं सारे features approach मैंने आपको बता दिये हैं इसके लावा मुझे ने लगता कि को features आना बाकी है सारे features आ चुके है price expected मैं आपको बताओंगा around 2000 के something आपको इसकी price मिलेगी 2000 से उपर जा सकता है 2000 से नीची जा सकता है क्योंकि features काफी गजब level के हैं काफी बढ़िया features आपको मिल जाते हैं अब देखते हैं कब आता है कोई range grade के बारे में complete पता नहीं है कि कब यह launch होगा कुछ भी हम नहीं कह सकते है expected price में आपको बता रहा हूँ 2000 के नीचे नीचे ले सकते हो उसे इसाब से आपको प्राइज मिल जाएगी झाल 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 झाल